हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे moong dal ke dahi vade. तो आइए देख लेते हैं क्या करना है। सबसे पहले मूंग की दाल को चार से पाँच घंटे भिगो देंगे। मिक्सी के पॉट में ले लेंगे हींग, आठ से दस हरी मिर्च और दो इंच साइज का अदरक का टुकड़ा। साथ में ले लेंगे एक बड़ी चम्मच भर के साबुत जीरा और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अब मिक्सी के इसी पॉट में जो दाल भिगो के हमने रखा था उस दाल का भी पेस्ट बना लेंगे। दाल हमने लिया है 600 ग्राम। पेस्ट बनाते वक्त कोशिश करें कि पानी ज़्यादा ना डालें दाल में, क्योंकि बहुत गीला पेस्ट हमें नहीं चाहिए, सूखा सूखा ही चाहिए। इससे पकौड़ों को तलते वक्त आसानी होगी। तो सारी दाल को हमने पीस लिया है। इसमें अदरक, हरी मिर्च, जीरा और हींग का जो पेस्ट था उसे डाल देंगे और अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। साथ ही साथ इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर। सब कुछ बहुत अच्छी तरह से फेंट के कुछ देर रख देंगे। दूसरी तरफ एक कढ़ाई बैठा के तेल गरम करने रखेंगे पकौड़ों को तलने के लिए। तेल गर्म होने पर मन चाहे शेप में पकौड़ों को फ्राई कर लेंगे। कोई भी शेप आप अपने अनुसार दे सकते हैं। तेल पे पकौड़ों को डालते वक्त ध्यान रखें, गैस की आंच तेज़ रखें, इससे पकौड़े बहुत फूले फूले बनेंगे। उसके बाद मीडियम टू हाई फ्लेम में धीरे धीरे उलट पलट कर पकौड़ों को अच्छी तरह फ्राई करना है। उड़द दाल के पकौड़ों की तासीर, उड़द दाल की तासीर ठंडी होती है तो बहुत लोगों को उससे दिक्कत हो जाती है उड़द दाल के दही बड़ों से, और जिनका हाजमा भी सही नहीं है उन्हें भी प्रॉब्लम हो जाता है। तो ऐसे लोगों के लिए moong dal ke dahi vade बहुत अच्छे रहते हैं। इससे गैस भी नहीं बनती और इसकी तासीर भी ऐसी ठंडी नहीं है कि जल्दी से ठंड लग जाए। पहला बैच हमारा फ्राई हो गया, दूसरा बैच भी फ्राई कर लेते हैं वड़ों का।
और जो वड़े हम फ्राई करके निकालते जाएंगे उसे एक बड़े बर्तन में पानी लेके उसमें भिगोते जाएंगे ताकि वो अच्छी तरह पानी को सोख करे। ये जो फ्राई हो चुके हैं इन्हें हम पानी में भिगो देंगे। कुछ देर ऐसे ही पानी में छोड़ देंगे, फिर उसे निचोड़ के रख लेंगे अलग से। एक तरफ एक बड़े बर्तन में दही ले लिया है मैंने डेढ़ किलो। उसमें चीनी डालेंगे दो चम्मच, काला नमक डालेंगे, सफ़ेद नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। साथ में ये भुना मसाला है, जीरा और सूखी मिर्च को भून के पाउडर बनाया हुआ। सब कुछ को अच्छी तरह से फेंट लेंगे। मसाला और नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 600 ग्राम दाल के पकौड़े बन रहे हैं और दही मैंने डेढ़ किलो लिया है। अब दही को गाढ़ी रखनी है या पतला करना है ये भी आप पे डिपेंड करता है। अगर गाढ़ा रखना है तो पानी ना डालें, मुझे थोड़ा पतला चाहिए था तो मैंने पानी ऐड किया है। ये जो भीगे हुए पानी में भीगे हुए वड़ों को निचोड़ के रखा था हमने, उसे अब इस दही वड़े के मिक्सचर में, दही के मिक्सचर में डाल देंगे। अच्छी तरह सोक करने देंगे। ऊपर से लाल मिर्च का पाउडर और वो भुना मसाला और भी डाल सकते हैं। और कुछ देर जब ये सोख हो जाएंगे तो हमारे दही बड़े खाने के लिए एकदम तैयार हैं। चाहे तो साथ में मीठी चटनी भी ले सकते हैं, मीठी चटनी, हरी चटनी, ये सब कुछ ऑप्शनल है, आप चाहे तो ले सकते हैं या ऐसे भी खा सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को मेरी दही मूंग दाल के दही बड़े की recipe पसंद आई होगी। मेरे वीडियोस आपको अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching friends.